हर खबर पर होगी आपकी पकड डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव एड बिली से सटे बल्लब गड़ में निकिता नाम की लड़की की हत्या का मामला लगातार तूल पकड रहा है आरोप यह है कि उसके दोस्त तौसीफ ने उसे गोली स्लिये मारी क्योंकि उसने अपना धर्म बदलने से मना कर दिया था निकिता को डिली से सटे बल्लब गड़ में बीच सड़क पर गोली मार दी गई CCTV में निकिता को गोली मारने का पूरा वीडियो जो है वो कैप्चर हुआ है निकिता भागती हुई दिखाई दे रही है लेकिन आरोपी तौसीफ उसे गोली मार कर वहां से भाग जाता है परिवार का ये आरोप है कि तौसीफ निकिता के उपर धर्म बदलने का दबाव बना रहा था जब निकिता नहीं मानी और इसलिए उसकी हत्या की गई निकिता की हत्या के विरोध में बल्लब गड़ में उसके परिवार वाले विरोध प्रदशन कर रहे हैं घरवाले तौसीफ को फांसी की सजा देने की मांग कर रहे हैं निकिता की जान लेने में दो और लड़के शामिल थे तौसीफ के साथ तौसीफ तो गिरफ्तार कर लिया गया है लेकिंद दूसरा जो आरोपी है वो अभी भी फरार है नेकिता की हत्या का मामले की जांच जो है वो SIT यानि स्पेशल इन्वेस्टिकेटिव टीम करेगी परिदाबाद पुलिस कमिशनर ओपी सिंग ने SIT जांच को लेकर ये जानकारी दी ये तीन तस्वीरें आपके सामने परिदाबाद के बल्लब गड़की ये घटना कलकी है नेकिता बीकॉम फाइनल येर की परीक्षा देकर बल्लब गड़की अपने कॉलिज से वापस लौट रही थी तभी एक कार रुकी और कार सवार बाहर आकर नेकिता को कार में बिठाने लगा नेकिता ने विरोध किया तो गोली मारकर दोनों आरोपी फरार हो गए घंटों की मशक्कत के बाद पुलिस ने इस मामले में मुखे आरोपी तौसीफ को गिरफतार कर लिया है लेकिन दूसरा आरोपी अभी पकड़ से बाहर है इस घटना के विरोध में लड़की के घर के ने अच्छा जाम किया और हंगामा किया आप देख सकते हैं रोते बिलखते परिवार वालों को बेटी बीकॉम का इमतहान देके घर पहुंचने के लिए निकली थी मनोज वर्मा हमारे सहीयोगी जादा जानकरी लिए हुए जुड रहे हैं मनोज वर्मा आप से मैं इस पू तिल अभी भी फरार है उसी को लेकर के जो पूरा परिवार है वो यहां पर सडको पर प्रदर्शन कर रहा है इस वक्त मैं सोना बलवगड रोड पर हूँ जो परिवार है जो आजपास के लोग है वो नेशनल हाईवे जाम करने के लिए देखिए तस्फिरों में आप देख सकते हैं कि वो निकले हैं यहां से और यह लोग नेशनल हाईवे जाम करना चाहता है परिवार के लोग का साफ तोर पर यह कहना है कि इस मामले में साइटी बनाई जाए और जो दूसरा आरोपी है उसको जल से जल गिरफतार किया जाए इसी को लेकर के जो पूरा का पूरा जो आसपास के लोग हैं जो महिलाए हैं वो सडको पर अब निकली हैं मार्च करने के लिए पुलिस का जो यहां पर बंदोवस्ता है वो भी यहां पर किया गया और अब नैशनल हाईवे जाम करने के लिए यह लोग आगे की तरफ बढ़ रहे हैं इससे पहले मैं आपको बत आएगा आगे आपको बताना चाहूंगा कि जो फरीदाबाद के पुलिस कमिशनर हैं उनसे हमारी बाचीत हुई है उनका साफ तोर पर यह कहना है कि जो एसाइटी है वो इसमें गठित कर दी गई है और जो दूसरा मुख्या आरोपी इसके अंदर फरार बताय जा रहा है उ इसकी जो पूरा परिवार है वो यहां पर इसमें माजूद है निकिता की जो बहन है वो हाथ में तस्वीर को लेकर के अब आगे की तरफ बढ़ रही है और जो प्रशासन है वो भी यहाँ पर इनके साथ मौझूद है और अब जो नैशनल हाईवे है उसको जाम किया दाएगा जी बिल्कुल देखें अन्तिम संसकार अभी होना है लेकिन पार्थिव शरीर जो है वो अभी परिवार को नहीं मिल पाया है पोस्मार्टम की जो प्रक्रिया है वो अभी तक चल रही है लेकिन उसके अलावा जो लोग हैं वो सडको पर उतराया है उनमें बहुत जादा नराजगी है उनमें बहुत जादा गुस्सा है और उस गुस्से की वज़ए साफ है कि जब निकिता कॉलिज से बाहर निकलिया और उसके बाद अचानक से वो आरोपी वहां पर पहुंचता है पहले तस्वीरों में साफ तोर पर CCTV में दिखाई दे रहा है कि किड्नैप करने की कोशिश की जाती है और उसके बाद जब निकिता विरोध करती है तो उसको गोली मार दी जाती है और यही इसी वज़े से जो ये लोग है आगे आपको तस्मीरों में मनोज दिखाएंगे जो लोग है उसी गुस्से की वज़े से अब आगे मनोज मैं आप से समझना चाहूंगी जो नेशनल हाईवे है ये कहां से कहां जा रहा है और क्या ये बहुत ट्राफिक को एफेक्ट करेगा अगर इस पर इतनी भीड और जाम लगाने की कोशिश की जा रही है दरना चल रहा है तो जी बिल्कुल देखिए ट्राफिक को बहुत ज़्याद एफेक्ट करेगा आपको बताना चाहूंगा जो नेशनल हाईवे है ये दिल्ली फरीदाबाद रोड है यानि दिल्ली से फरीदाबाद और आगे जो ये रोड है वो मतुरा और आगरा की तरफ जाती है सामने कैमराम अब होने की उमीदे हैं आप देखें तस्वीरों में जो भीड है वो बिल्कुल नेशनल हाईवे के जो नजदीक है वो पहुंच चुके इससे पहले जिस रड़क पर मैं चल रहा हूं ये बल्लबगर सोना रोड है इससे पहले इस रड़क को जाम किया गया था लेकिन जब मांगे नहीं मानी गई और प्रशासन की तरफ से कोई आशवासन नहीं दिया गया उसके बाद जो लोग है वो अब आगे की तरफ बढ़ गया और देखिए अब नेशनल हाईवे के बिल्कुल करीब क्या नेशनल हाईवे पर अब जो है लोग पहुंच चुके हैं सामने नेशनल हाईवे जो है आगरा की तरफ भी जाता है यह मैं मनोज आपसे यह समझना चाहूंगी कि सरे आम एक लड़की की हत्या कर दी जाती है इस तरीके से क्या पुलिस ने परिवार से बातचीत नहीं की इस तरीके का धरना प्रदर्श्या ने इस तरीके की इतनी भीड न लोग है वो अब आगे जो है प्रदर्शन को करते हुए आगे की तरफ बढ़ गए हैं और कहीं ना कहीं नाकामी जरूर है फईदाबाद पुलिस की क्योंकि अभी तक सिर्फ इस मामले का एक ही आरोपी पुलिस गिरफतार कर पाई है जबकि दूसरा आरोपी भी साफ तोर सिसी टीवी के अंदर इसमें नजर आ रहा है जो गाड़ी चला रहा था वो शक्स दूसरा आरोपी है पुलिस का साफ तोर पर यह कहना है कि उसकी तलाश में छापे मारी की जा रही है लेकिन अभी तक वो पुलिस की गिरफ से बाहर है वहीं परिवार लगातार यह आरोप एक आरोप यह भी लग रहा है कि यह लड़का जबरदस्ती धर्म परिवर्तन करवाने की कोशिश कर रहा था इस चीज के लिए दबाव बना रहा था इसको लेकर क्या जानकारी आपके पास जो देखिए ऐसा आरोप जो है वो परिवार वाले लगा रहे हैं जो आसपास के लोग हैं वो लगा रहे हैं आपको बताना चाहूँगा कि 2018 में भी एक मुकदमा दर्ज किया गया था इससे पहले जब मैंने परिवार से बातचीत की तो जो लड़की के पिता हैं उनका साफ तौर पर ये कहना था कि 2018 में भी किड्नैपिंग की कोशिश की गई थी उस वक्ट भी मुकदमा पुलिस की तरफ से दर्ज किया गया था और कोई कॉल किया या परिशान करने की कोशिश की तो परिवार का साफ तौर पर कहना था कि एक बार और शादी के लिए दवाब बनाया था प्रेशर बनाया था लेकिन उस वक्त भी मामले को सुल्टा लिया गया था लेकिन अब कल अचानक से क्या हुआ ये अब पुलिस की पर्याम इस लड़की की हत्या हो गई मनोजा बने रही है हमारे साथ